हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज की इस वीडियो में हम लोग बायोट सेवर्ट लॉ के और आगे बढ़ाते हुए एक और उसकी एप्लीकेशन को स्टडी करेंगे। तो देखते हैं बोर्ड के ऊपर क्या एप्लीकेशन है हमारी। ओके, तो क्या लिखा हुआ है, magnetic field due to a straight current carrying conductor. Okay, एक ये स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर है, Conductor है, इसकी वजह से किसी खास पॉइंट P के ऊपर कितना मैग्नेटिक फील्ड बन रहा होगा हमें ये निकालना है। ओके, तो let us assume के जो B point है इससे R distance के ऊपर हमें ये P point दिया गया है। ओके, तो अब देखते हैं इसके बारे में हमें क्या-क्या क्वेश्चन के अंदर आपको जब भी डेरिवेशन लिखनी होती है तो आपको कैसे लिखना है इस चीज़ को। ओके, तो, uh, let us have a straight current carrying conductor. ये सीसीसी का मतलब करंट कैरिंग Conductor है, अब इसको लिख लेना अच्छे से। Current carrying conductor M N of any arbitrary length. Okay, अब इसकी लेंथ जो है इनफाइनाइट भी हो सकती है, कोई भी लेंथ हो सकती है इसकी। ओके, तो this is your straight current carrying conductor. Okay, now we want to find out the magnetic field at this point P which is at a horizontal distance R from this point P. Okay, आगे क्या दिया गया है, the end points of wire makes angle alpha and minus beta with the P point. तो देखो कैसे एंड पॉइंट्स ऑफ वायर, यानी कि एंड पॉइंट्स क्या है, M और N है। तो M जो है वो P के साथ में एंगल बना रहा है कुछ ना कुछ, तो ये जो एंगल हमें दिया गया है ये अल्फा दिया गया है। ओके, इसको हम लोग थोड़ा बस बाहर की तरफ लिख लेते ताकि जो है ज़्यादा होच-पोच ना हो, क्योंकि बहुत ही कम्प्लेक्स डायग्राम बन सकता है धीरे धीरे ये अंदर लिखेंगे तो। अल्फा लिख लिया हमने, नीचे की तरफ से जो एंगल बना रहा है वो उसको हमने बोल दिया माइनस बीटा। ओके, इसको हमने माइनस बीटा बोल दिया। ये वाला एंगल अल्फा है, ये एंगल माइनस बीटा है, इस चीज़ का ध्यान रखना आप बस। ओके, तो ये हमारे पास एंगल्स आ गए। अब मुझे क्या करना है, मुझे इस पूरी वायर की वजह से P के ऊपर एक मैग्नेटिक फील्ड कितना आ रहा है ये निकालना है ना बच्चों। तो कैसे कर सकते हैं हम लोग, हम बस ये करें कि कोई भी एक करंट एलिमेंट ले लें। लेट अस अज्यूम कि ये मैंने एक करंट एलिमेंट अज्यूम कर लिया, ओके, जो कि इस B point से लेट अस अज्यूम कि स्मॉल एल लेंथ के ऊपर एग्जिस्ट कर रहा है। ओके, एल लेंथ के ऊपर वो एग्जिस्ट कर रहा है। अब how much angle is it making with the P, okay, तो हमें ये, ये भी गिवन है question. Let us have a small current element of length dl, ये L length के ऊपर प्रेजेंट है और इसकी खुद की लेंथ कितनी है, dl value की, जैसा कि हम लोग लिखते ही हैं। Okay, uh, present at an angle phi from P, तो इसका एंगल ये कितना बना रहा है, मैं सेंटर से ये एक बार एंगल ले लेते हैं हम लोग। तो this is making an angle phi with the point P. Okay, also आपको ध्यान हो तो, अ, अगर मुझे मैग्नेटिक फील्ड निकालना है इसकी वजह से, पहले करंट एलिमेंट की वजह से निकालने के लिए हमारे पास बायोट सेवर्ट लॉ है, dB is equal to mu naught by four pi I D L sine theta by R square. Okay, अब यहाँ पे थीटा एंगल आप लोग क्या कंसिडर करेंगे? थीटा एंगल क्या होता था? थीटा एंगल होता था करंट और पोजीशन वेक्टर के बीच में। तो ये करंट की डायरेक्शन है ऊपर की तरफ, देखो करंट ऊपर जा रहा है, यहाँ से एन से एम की तरफ जा रहा है। ओके, और पोजीशन वेक्टर है डीएल से लेके पी तक जाता हुआ, तो ये जो एंगल है this angle is actually theta. तो आपको सबसे पहले इस डेरिवेशन के अंदर जो है ना, आपको ये लिखना ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद डेरिवेशन में कुछ भी नहीं है इसके अंदर कि एंगल्स कौन से बन रहे हैं, क्या वैल्यू के बन रहे हैं, फाई क्या है, थीटा क्या है, इसको कंसिडर आपने अच्छे से कर लिया तो आपका डेरिवेशन बहुत ही ज़्यादा ईजिली हो जाएगा बच्चों। अदरवाइज जो है इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है याद करने में, तो देयरफॉर इसी तरीके से आप इसे याद रखें। ओके, अब ये जो डिस्टेंस डीएल है और पी है, लेट अस अज्यूम कि ये डिस्टेंस मैं स्मॉल are से रिप्रेजेंट कर देता हूँ। ओके, तो लेट अस अज्यूम कि this current element is at a distance small r from P. तो ये आ गया मेरे पास सारा, हमने यहाँ लिखा है, आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। ओके, तो अब हम डेरिवेशन पे आते हैं, अपने निकालते हैं इस पूरी वायर की वजह से कितना मैग्नेटिक फील्ड आ रहा होगा। तो कैसे निकालूंगा मैं, सिंपल सा तरीका क्या है, मैं इस करंट एलिमेंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड निकालूं और उसको एन से एम तक के लिए इंटीग्रेट कर दूं, तो my work will be done. तो देखते हैं कैसे करना है इसको। <clears throat> इसको मैं जल्दी से रब कर देते हैं हम लोग, तो ये हमने इसको रब कर दिया। अब सबसे पहले magnetic field due to the small current element लिखते हैं। ओके, तो लिखो magnetic field due to current element. कौन सा फॉर्मूला बताता है उसके बारे में? उसके बारे में हमें पता है, बताता है बायोट सेवर्ट्स लॉ। तो लिख देते हैं बायोट सेवर्ट्स लॉ को, dB is equal to mu naught by four pi I D L sine theta by small r, ये जो डिस्टेंस है का स्क्वायर। तो ये मेरे पास इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड आ गया। ओके, अब, अब देखो करना क्या होता है, जब भी आप इंटीग्रेशन करते हो, मैथ्स वाले बच्चे तो इस चीज़ को भली बात ही उनको समझ आता होगा ये बात कि जब कभी भी आप इंटीग्रेशन कर रहे होते हो बच्चों, उस टाइम पे क्या रहेगा, उस टाइम पे आप सभी चीज़ों को एक ही वेरिएबल की टर्म्स में कन्वर्ट करते हो आप लोग। ओके, तो सभी जितनी भी आपको क्वांटिटीज दे रखी ना, उन सभी को एक वेरिएबल की टर्म में कर लो, एक ही चीज़ की टर्म्स में। ओके, जैसे स्मॉल आर आर है उसको भी एक ही वेरिएबल की टर्म में कर दो, थीटा है उसको भी एक ही वेरिएबल की टर्म में कर दो, डीएल है उसको भी एक ही वेरिएबल की टर्म में कर दो। ओके, तो अब सवाल यह है किस में करें, तो फाई की टर्म्स में हम लोग कर लेते हैं इसके केस में डेरिवेशन के टाइम पे। तो देखो कैसे, हम्म, अब देखो ये पूरा का पूरा एक ट्रायंगल है। अब इस, इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूं मैं, बी, इस पॉइंट को अगर मैं ओ बोल दूं तो बी ओ पी ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। दिस एंगल इज 90 डिग्री, तो इन दोनों एंगल्स का सम भी तो 90 डिग्री होना चाहिए ना बच्चों। तो देखो sine theta is equal to sine 90 minus phi हो जाएगा। ओके, तो sine 90 minus phi is nothing but cos phi. तो आपने साइन थीटा को तो कोस फाई की टर्म्स में लिख दिया। ओके, अब लिखो आप आर को किसकी टर्म्स में, फाई की टर्म्स में। तो देखो ये स्मॉल are है, ये कैपिटल आर है और ये फाई है। Is there any relation between them? तो क्या रिलेशन बन रहा है हमारा, this is what, this is base, this is hypotenuse, this is angle. Okay, तो R by small R is equal to cos of phi. Okay, तो therefore R small R will be equal to R divided by cos of phi. तो ये पुट करने के लिए मिल गया आप मुझे। अब मुझे केवल डी एल को फाई की टर्म्स में लिखना है, क्योंकि करंट तो कांस्टेंट है, म्यू नॉट बाय फोर पाई भी कांस्टेंट, सिर्फ डी एल रह गया जो कि कांस्टेंट नहीं है। ओके, तो अब उसको, उसको लिखना है, तो कैसे लिखेंगे, एल बाय, देखो L by R perpendicular base is equal is tangent phi, तो L upon R is equal to tangent phi. D L, पहले तो L is equal to R tangent phi आ जाएगा बच्चों। अब निकालो D L is equal to R secant square phi d phi. Okay, मैंने इसका एल का डिफ्रेंशिएशन कर दिया, D L by D phi is equal to R secant square phi हो जाएगा। डी फाई को मैं ऊपर ले गया तो D L is equal to R secant square phi d phi. तो ये डिफ्रेंशिएशन करा मैंने, टेंजेंट का सीकेंट, टेंजेंट थीटा का सीकेंट स्क्वायर थीटा होता है ना, तो बस मैंने वही लिखा है, दैट्स ऑल, और कुछ नहीं करा यहाँ पे। तो हमारे पास सभी चीज़ें आ चुकी है पुट करने के लिए। साइन थीटा की जगह को भी मैंने फाई की टर्म्स में लिख लिया, स्मॉल are को भी मैंने फाई की टर्म्स में लिख लिया, डी एल को भी मैंने फाई की टर्म्स में लिख लिया। तो this is equation number 1, this is equation number 2 and this is equation number 3। Putting 1 2 3 in the Biot Savart's law. Okay, तो इन 1 2 3 इक्वेशंस को बायोट सेवर्ट्स लॉ के अंदर हम लोग कर देते हैं अब उठा के पुट। तो देखो कैसे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, D B is equal to mu naught by four pi into I, D L की जगह आपने R secant square phi d phi put कर दिया, R secant square phi d phi. Okay, अच्छा जी, अब आपने साइन थीटा की जगह कोस फाई पुट कर दिया यहाँ, ओके बच्चों, डिवाइडेड बाय क्या बच गया, स्मॉल are की जगह आर बाय कोस फाई का स्क्वायर आ गया। ओके, अच्छा, अब कहीं कोस फाई जो होता है वो सीकेंट फाई के इक्वल होता है। एक बार इसको इस तरह से तो आप ये देखोगे ना कि आर बाय कोस फाई का होल स्क्वायर, आर ये सीकेंट स्क्वायर फाई तो खत्म हो गया, आर की जगह बच गया आपके पास सिर्फ आर एक। ओके, नीचे इसको पूरा काटने के बाद, ये स्क्वायर कटने के बाद यहाँ पे सिर्फ एक आर बचेगा। ओके, तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब इसको बस नोट डाउन कर लें यहाँ पे। तो D B is equal to mu naught by four pi into cos phi d phi divided by R. ये आपके पास फॉर्मूला आ चुका है यहाँ पे। एक, इसकी वजह से कितना मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है स्मॉल एलिमेंट की वजह से। अब आपको क्या करना है, पूरी वायर निकालनी है तो इंटीग्रेट करना पड़ेगा आपको। तो let us do the integration. तो इसको मैं एक बार रब कर देते हैं। तो D B is equal to mu naught by four pi I cos phi d phi divided by R. ये आ गया magnetic field due to that small current element. लेकिन हमें पूरी वायर की वजह से निकालना है, तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, बोथ साइड्स, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दिया, वी गेट, ओके, तो D B is equal to mu naught by four pi I by R. ये कांस्टेंट है, देखो mu naught by four pi पहले ही कांस्टेंट था, वायर में से कांस्टेंट करंट फ्लो कर रहा है, और ये जो डिस्टेंस आर है ये तो कांस्टेंट ही है ना, स्मॉल आर अलग-अलग पूरी वायर के लिए अलग हो सकता है, लेकिन कैपिटल आर तो सेम है ना सबके लिए, तो capital R is a constant, तो इंटीग्रेशन के बाहर आ जाएगा, बचेगा क्या, cos phi d phi. Okay, कहाँ से लेके कहाँ तक, lower limit is minus beta, upper limit is alpha. तो आपको अब बस क्या करना है, कोस का इंटीग्रेशन कर देना है। तो कोस का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन। तो हाँ जी बच्चों, तो ये इंटीग्रेशन हमारा चल रहा है D B is equal to mu naught I by four pi R cos phi d phi minus beta से लेके अल्फा। ओके, सो हमने अभी भी देखा कि कोस फाई का इंटीग्रेशन हमें पता है साइन फाई होता है, तो इसका इंटीग्रेशन कर लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे इंटीग्रेशन करने के बाद बी आ जाएगा mu naught I by four pi R as it is, cos का integration sine phi minus beta alpha. Okay, upper limit minus lower limit कर देंगे यहाँ पे, तो B is equal to mu naught I by four pi R into sine of upper limit alpha minus sine of minus beta. Okay, तो अच्छा sine of minus theta is equal to minus sine theta होता है ना बच्चों, तो देयरफॉर यहाँ पर जो है हम लोग माइनस बाहर आ जाएगा यहाँ पे, तो B Is equal to mu naught I by four pi R into sine of alpha plus sine of beta. ये आ गया आपके पास simple solution of this equation. तो मैग्नेटिक फील्ड का जन हमारे पास क्या फॉर्मूला आया, due to any, uh, straight current carrying conductor mu naught I by four pi R sine alpha plus sine beta. Okay, तो अभी देखते हैं कैसे इसको यूज़ करके हम लोग जो है इसके स्पेशल केसेस को समझते हैं। पहली बात तो इसको समझो कि मैग्नेटिक फील्ड जो है किस किस चीज़ पे डिपेंड कर रहा है। मैग्नेटिक फील्ड डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। ओके, कैपिटल आर जो डिस्टेंस है उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। आर जैसे जैसे बढ़ता जाएगा, जितना ज़्यादा दूर होते जाओगे मैग्नेटिक फील्ड के, उतना कम होता जाएगा मैग्नेटिक फील्ड, वायर के जितने दूर जाएंगे हम लोग, तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ओके, करंट अगर बढ़ेगा तो वो मैग्नेटिक फील्ड भी बढ़ जाएगा। Sine alpha plus sine beta जो है ये आपको एंगुलर डिपेंडेंस बता रहा है कि वायर की लेंथ के ऊपर भी इसकी कुछ ना कुछ डिपेंडेंस है कि देखो अगर वायर की लेंथ ज़्यादा होगी तो अल्फा और बीटा की वैल्यू भी ज़्यादा होगी ना, तो देयरफॉर इस तरह से हम लोग ये, ये हेल्प करता है हमारा मैग्नेटिक फील्ड निकालने की। तो अब देखते हैं इसके कुछ स्पेशल केसेस को, तो लेट अस स्टार्ट। देखो अब इसके स्पेशल केसेस को समझते हैं हम लोग। स्पेशल केसेस नंबर वन, ओके, तो, uh, if it is infinitely extended on both sides, both sides समझ, समझो कैसे कि ये पॉइंट आपके पास बी है, इससे ऊपर भी इनफाइनाइट से वायर आ रही है और इससे नीचे भी माइनस इन्फिनिटी से आ रही है। ओके, तो आपको इस केस में जो है बताना है मुझे कि कितना आपका मैग्नेटिक फील्ड रहेगा इस पी पॉइंट के ऊपर। तो कैसे निकालेंगे, हमारे पास पहली बात तो जनरल फॉर्मूला है B is equal to mu naught I by four pi R into sine of alpha plus sine of beta. ये हमारे पास फॉर्मूला हमने अभी जस्ट डिराइव किया। इसकी हेल्प से निकालते हैं magnetic field due to this infinitely long straight carrying conductor, जो कि ऊपर भी इनफाइनाइट है नीचे भी इनफाइनाइट है। तो देखो कैसे, हम्म, अब मान लो कि अगर मैं यहाँ से एंगल निकालता तो एक एंगल आता है अल्फा, ठीक है। अब मैं इस पॉइंट को और ऊपर ले जाऊं तो एंगल इंक्रीज हो जाएगा, और ऊपर ले जाऊं और इंक्रीज, और ऊपर ले जाऊं और इंक्रीज, तो देयरफॉर इनफाइनाइट तक अगर मैं ले जाऊंगा तो एंगल मैक्सिमम हो जाएगा। मैक्सिमम एंगल कितना पड़ सकता है इसके ऊपर कि ऐसा लगे कि जैसे स्ट्रेट ही आ रहा हो पूरा का पूरा जो इससे पोजीशन वेक्टर है, तो देयरफॉर मैक्सिमम एंगल 90 डिग्री का पड़ सकता है। तो therefore in this case your alpha will be equal to beta which is equal to 90 degree. तो आप इसकी वैल्यूज को पुट कर दो इसके अंदर, बी इज इक्वल टू कितना आ गया वैल्यू यहाँ पे, mu naught I by four pi R into sine 90 degree plus sine 90 degree. Okay बच्चों, अब जो है साइन 90 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, तो one plus one two, two से फोर कैंसिल, टू रह गया, तो मैग्नेटिक फील्ड कितना आ गया इसकी वजह से, mu naught I by two pi R आ गया। ओके, तो ये ध्यान रखना है, magnetic field due to an infinite straight current carrying conductor is equal to mu naught I by two pi R. Very important formula, very important from the exam point of view, mu naught I by two pi R. Okay, दूसरा formula magnetic field due to that circular current carrying loop, आपको ध्यान हो तो उसमें mu naught I by two R होता था, इसमें टू पाई आर होता है। ओके, ध्यान रखना इस चीज़ को, क्योंकि ये पाई का कन्फ्यूजन रहता है बच्चों को। तो अगर infinite straight carrying current carrying conductor है तो mu naught I by two pi R, और अगर एक सर्कुलर Conductor है तो उसकी वजह से mu naught I by two R, तो ध्यान रखना। तो this is the magnetic field due to the, अगर दोनों तरफ इनफाइनाइट है तो। अगर अब सेकंड केस में समझते हैं कि अगर एक तरफ इनफाइनाइट हो और दूसरी तरफ ना हो, तो अगर मतलब वायर आपकी कुछ इस तरह से एक्सटेंड हो गई, अभी यहाँ तक खत्म हो गई, ओके, तो इस केस में आप क्या करेंगे, तो आ, देखते हैं। <clears throat> अभी देखो ऊपर की तरफ तो इन्फिनिटी से ही आ रहा है, तो देयरफॉर अल्फा जो है वो तो 90 डिग्री रहने वाला है, लेकिन जो बीटा है, बीटा नीचे से तो कहीं से कोई एंगल आ ही नहीं रहा ना, तो देखो this angle is zero degree हो जाएगा यहाँ पे, beta is equal to zero degree. Therefore values को पुट कर दो, B is equal to mu naught I by four pi R into sine 90 degree plus sine zero degree. Okay, तो वैल्यूज हमने पुट कर दी यहाँ पे, रिजल्ट आ गया क्या, B is equal to mu naught I by four pi R. तो this is the semi infinite length बोल सकते हैं, वैसे तो इनफाइनाइट ही है, लेकिन एक तरफ जो है आपका बिल्कुल उसके एंड पॉइंट से हम लोग देख रहे हैं, तो this is your special case number two. अब स्पेशल केस नंबर थ्री देखते हैं। तो ये मान लो हमारे पास, अब इस बार इन्फिनिटी का केस नहीं देखेंगे, इस बार जो है एक नॉन इनफाइनाइट वायर का ही देखेंगे केस। तो देखो कैसे, हम्म, अ, ये मान लो आपके पास एक करंट कैरिंग वायर है, ये पॉइंट है आपका बी पॉइंट, ये पॉइंट है आपका पी पॉइंट। हम्म, अब this length is L, this length is also L and this length is also L. Okay, ये मैंने तीनों लेंथ्स एल कर दी हैं। इस केस में मैग्नेटिक फील्ड जो है मेरा कितना रहने वाला है, तो फॉर्मूला हमारे पास है B is equal to mu naught I by four pi R into sine alpha plus sine beta. अब साइन अल्फा और साइन बीटा की वैल्यू आप कैसे निकालेंगे, देखो ये आर की वैल्यू आपको गिवन है that is equal to L, तो R is equal to L है यहाँ। साइन अल्फा और साइन बीटा की वैल्यू कैसे निकाले, तो साइन अल्फा ये देखो This angle is alpha, sine alpha is equal to L by hypotenuse. तो आपके पास जो है साइन अल्फा की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, लेंथ परपेंडिकुलर हो गया L divided by under square root L square plus L square. तो therefore L divided by root two L यानी कि वन बाय रूट टू आ गया sine alpha. Similarly sine beta will also be the same, sine beta will also be the same, that is equal to one by root two. Understood बच्चों? तो this is equal to one by root two, this is also equal to one by root two. अब इसके अंदर हम लोग वैल्यू को पुट कर देते हैं अपनी। B is equal to mu naught I by four pi L into one by root two plus one by root two. तो टू बाय रूट टू हो गया, टू से फोर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, mu naught I by two root two pi L. This is the magnetic field due to this configuration. Okay, I hope ये आपको क्लियर हो गए होंगे these special cases. Uh, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट की तरफ।